गुड मॉर्निंग आज हम पढ़ते हैं standard four English medium subject Hindi chapter six निकालो page number seventeen chapter six का नेम है साग सब्जी। यहाँ दिया है सब्जियों के चित्र देखिए और उनके हिंदी और अंग्रेजी नाम पढ़िए। तो यह क्या है? सब्जियों के नेम दिए हुए, उसके चित्र दिए हुए, उसके हिंदी और इंग्लिश दोनों नाम दिए हुए, वो हमें पढ़ना है। देखिए, ये किसका पिक्चर है? ये मूली का पिक्चर है। देखा है ना आपने? आपने साग सब्जी तो सारी देखी ही होगी और आपको कुछ पसंद भी होगी, कुछ ना पसंद भी होगी। तो ये पिक्चर है मूली का। तो मूली, उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Radish R A D I S H radish radish means मूली। हिंदी नेम है मूली और इसका इंग्लिश नेम है रेडिश। फिर देखो दूसरा पिक्चर, ये किसका पिक्चर है? गाजर का पिक्चर है। उसको इंग्लिश में बोलते हैं carrot C A double R O T carrot carrot means गाजर। उसका हिंदी नेम है गाजर और इंग्लिश नेम है कैरोट। फिर तीसरा पिक्चर दिया हुआ है। ये पिक्चर किसका है? आलू का पिक्चर है। आलू आलू को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Potato P O T A T O potato potato means आलू। उसका हिंदी नेम है आलू और इंग्लिश नेम है पोटैटो। फिर यह दिया है मटर की सब्जी। देखिए, मटर, उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Green peas G R double E N green P E S peas green peas यानी मटर। उसका हिंदी नेम है मटर और इंग्लिश में उसे कहते हैं ग्रीन पीस। फिर देखिए, ये पिक्चर है पत्ता गोभी का। पत्ता गोभी, उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Cabbage C A double B A G E cabbage cabbage means पत्ता गोभी। देखिए, हिंदी नेम है पत्ता गोभी और इंग्लिश नेम है कैबेज। और ये है फूल गोभी। फूल गोभी का इंग्लिश नेम क्या है? Cauliflower C A U L I F L O W E R cauliflower cauliflower means फूल गोभी। फूल गोभी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कलीफ्लावर। एक फूल गोभी का पिक्चर है। फिर देखिए, एक इसका पिक्चर है लौकी। लौकी का, लौकी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Gourd G O E R G O U R D gourd gourd means लौकी। देखिए, और ये है बैंगन का पिक्चर। बैंगन बैंगन को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Brinjal B R I N J A L brinjal brinjal means बैंगन। देखिए, ये बैंगन का पिक्चर है।
फिर देखिए, ये किसका पिक्चर है? भिंडी का। भिंडी भिंडी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Ladies finger L A D Y apostrophe से ऐसे इन्वर्टेड कॉमा में है। F I N G L ladies finger means भिंडी। उसको हिंदी में बोलते हैं भिंडी और इंग्लिश में बोलते हैं लेडीज़ फिंगर। फिर किसका पिक्चर है? देखे, ये टमाटर का पिक्चर है। टमाटर टमाटर को इंग्लिश में बोलते हैं tomato T O M A T O tomato. Tomato means टमाटर। टमाटर को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? टोमेटो। इसका हिंदी नेम है टमाटर और इंग्लिश नेम है टोमेटो। फिर देखिए मिर्च। मिर्च को इंग्लिश में बोलते हैं chilli C H I double L I chilli. Chilli chilli means मिर्च। उसका हिंदी नेम है मिर्च और इंग्लिश नेम है चिली। फिर देखिए करेला, कड़वा कड़वा होता है, आप सबने देखा है ना? हम्म करेलों को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Bitter gourd. B I double T R G O U R D bitter gourd. उसको हिंदी नेम है करेला और इंग्लिश नेम है बिटर गार्ड। फिर से देखिए एक बार, सबके नाम में फरी बोलती हूँ। ये साग सब्जी के पिक्चर दिए हुए हैं, उसका चित्र देख के हमें उसका हिंदी और इंग्लिश नेम पढ़ना है, जो मैंने पढ़ा, आपने ध्यान भी रखा था। एक बार फिर से बोल देती हूँ, आप ध्यान रखें। मूली, मूली means radish, R A D I S H radish, radish means मूली। हिंदी नेम है मूली और इंग्लिश नेम है रेडिश। फिर ये है गाजर, गाजर का इंग्लिश नेम क्या है? Carrot, C A double R O T carrot, carrot means गाजर। हिंदी नेम है गाजर और इंग्लिश नेम है कैरोट। फिर देखिए आलू, आलू उसका इंग्लिश नेम क्या है? Potato, P O T A T O potato. Hindi name है आलू और इंग्लिश नेम है पोटैटो। फिर देखिए मटर, मटर उसका इंग्लिश नेम है green peas, G R double E N green P A S peas, green peas G R double E N P A S green peas यानी मटर। हिंदी नेम है मटर और इंग्लिश नेम है ग्रीन पीस। फिर देखिए पत्ता गोभी means cabbage, C A double B A G cabbage.
मीन्स पत्ता गोभी। पत्ता गोभी हिंदी नेम है और कैबेज इंग्लिश नेम है। ये है फूल गोभी। फूल गोभी means cauliflower, C A U L I F L O W E R, cauliflower. Hindi name है फूल गोभी और इंग्लिश नेम है कलीफ्लावर। फिर ये है लौकी। लौकी मीन्स इंग्लिश नेम है gourd, G O U R D, gourd. उसका हिंदी नेम है लौकी। हिंदी नेम है लौकी और इंग्लिश नेम है गुअर्ड। ये है बैंगन, उसका इंग्लिश नेम है brinjal, B R I N J L, brinjal. उसको हिंदी में बोलते हैं बैंगन और इंग्लिश में बोलते हैं ब्रिंजल। ये है भिंडी, उसको इंग्लिश में बोलते हैं ladies finger, L A D Y apostrophe S दिया है, F I N G R, ladies finger means भिंडी। हिंदी में बोलते हैं भिंडी और इंग्लिश में बोलते हैं लेडीज फिंगर। ये है टमाटर, उसका इंग्लिश नेम है tomato, T O M A T O, tomato. टमाटर उसको हिंदी में बोलते हैं टमाटर और इंग्लिश में बोलते हैं टोमेटो। ये है मिर्च का पिक्चर, मिर्च उसको इंग्लिश में बोलते हैं chilli, C H I double L I, chilli. इसका हिंदी नेम है मिर्च और इंग्लिश नेम है चिली। ये है करेला, उसको इंग्लिश में बोलते हैं बीटर ग्राउंड। करेला उसका हिंदी नेम है और बीटर ग्राउंड उसका इंग्लिश नेम है। B I double T R G O U R D, bitter gourd. करेला, करेला को इंग्लिश ये वो हिंदी नेम है और बीटर ग्राउंड वो उसका इंग्लिश नेम है। आया समझ में? ये इसमें क्या था, सब्जियों के नेम पिक्चर दिए हैं, उसमें हिंदी और इंग्लिश नेम पढ़ने थे, वो मैंने आपको दो बार पढ़ के बताया। आ गया ना समझ में? वो आपको रीड करना है और देखना है। अब देखिए स्वाध्याय, पेज नंबर 18, पन्ना पलटाइए। यह दिया है प्रत्येक चित्र के सामने उसका नाम कोष्टक से चुनकर लिखिए। ये सब पिक्चर दिए हैं, उसको हमें क्या करना है, उसका नाम एक कोष्टक दिया है, कोष्टक में से चुनकर हमें आंसर में लिखना है। ये पिक्चर किसका है? बैंगन का। पहले मैंने अगले पेज पे आपको दिखाया था ना, ये बैंगन की सब्जी का पिक्चर है। तो यह दिया है कोष्टक में, देखिए बैंगन दिया है ना, तो यह आंसर में लिखिए बैंगन। लिखा सबने, मेरे साथ ही लिखना है।
फिर एक इसका पिक्चर है आलू। तो वह कोष्टक में से उसका नेम चुनना है हमें। देखिए, ये रहा आलू। तो आंसर में लिखो आलू। लिखा सबने। फिर देखिए, एक इसका पिक्चर है फूल गोभी का, है ना? हम्म तो कोष्टक में आंसर दिया है, उसमें से चुन के लिखना है। देखो, पहला ही दिया है। फूल गोभी दिया है ना? तो लिखिए फूल गोभी। फिर किसका पिक्चर है? देखिए ध्यान से, लौकी। तो यह कहा दिया है कोष्टक में? ए रहा लास्ट से सेकेंड, लौकी। तो यहाँ आंसर में लिखो लौकी। चलो अब दूसरी ओर, यह किसका पिक्चर है? करेले का। तो कोष्टक में ढूंढो, सेकंड ही दिया है, देखो दिया है ना, करेला। तो यहाँ आंसर में लिखो करेला। फिर उसके नीचे एक इसका पिक्चर है भिंडी का। चलो कोष्टक में ढूंढते हैं, दिया है? हाँ दिया है, देखो लौकी के आगे ही भिंडी दिया है ना। तो चलो आंसर में लिखो भिंडी। चलो उसके नीचे किसका पिक्चर है? मूली का। देखा ना, मूली का है ना। चलो तो उसको हम कोष्टक में ढूंढते हैं। हम्म मिल गया, लास्ट दिया है, देखो लास्ट दिया है ना, मूली। तो यहाँ आंसर में लिखो मूली। लिख दिया आपको, मेरे साथ ही लिखना है। हाँ चलो लास्ट पिक्चर है, किसका है? मटर का। तो चलो कोष्टक में ढूंढते हैं। ये रहा बैंगन के बाजू में ही मटर, देखा आपने? हम्म तो चलो आंसर में लिखो मटर। लिख दिया सबने मेरे साथ। तो आपको ये क्या करना है, नोटबुक में ये पिक्चर ड्रॉ करना है और फिर लिखना है। चलो एक बार फिर से, इस अध्याय में क्या था, प्रत्येक चित्र के सामने उसका नाम कोष्टक से चुनकर हमें लिखना है। यह सब दिया है, फूलगोभी, करेला, बैंगन, मटर, आलू, भिंडी, लौकी, मूली। वो सब ये पिक्चर देखकर हमें कोष्टक में से ढूंढ कर लिखना था। कोष्टक में सारे शब्द दिए हुए हैं और हमने ढूंढ के लिख दिया। पहला है बैंगन का पिक्चर, हमने आंसर मिल गया और लिख दिया। सभी का आंसर मिल गया है और हमने सभी का आंसर लिख दिया है। एक बार फिर से देख लो। पहला है बैंगन का पिक्चर और बाजू में लिखा बैंगन। दूसरा है आलू का पिक्चर और हमने बाजू में लिखा आलू।
तीसरा है फूल गोभी का पिक्चर और हमने बाजू में लिखा फूल गोभी। चौथा है लौकी का पिक्चर और हमने बाजू में लिखा लौकी। फिर यहाँ है करेले का पिक्चर, हमने बाजू में लिखा करेला। ये है भिंडी का पिक्चर तो हमने बाजू में क्या लिखा? भिंडी। ये है मूली का पिक्चर तो हमने बाजू में क्या लिखा? मूली। ये है मटर का पिक्चर तो हमने बाजू में क्या लिखा? मटर। आया समझ में? देखो, आगे क्या दिया हुआ था कि साग सब्ज़ी का पिक्चर दिया हुआ था, वो हमको लिखना नहीं, वो हिंदी और इंग्लिश नेम दिए गए थे, जो मैंने आपको सभी समझाए दो बार। आया समझ में? स्पेलिंग भी आपको रीड करने हैं और याद करने हैं, ठीक है? हिंदी और इंग्लिश दोनों नेम, एक बार फिर से पिक्चर देख लो। मूली, गाजर, आलू, मटर, पत्ता गोभी, फूल गोभी, लौकी, बैंगन, भिंडी, टमाटर, मिर्च, करेला। देख लिया ना सब ये स्वाध्याय भी मैंने करवाया कि कोष्टक में से चुनकर सही आंसर लिखना था, सबका आंसर मैंने लिखा दिया। आपका होमवर्क क्या है? ए आगे जो सब साग साग सब्ज़ी के पिक्चर और उसके नेम हिंदी इंग्लिश में दिए हैं, वो आपको दो बार हिंदी और इंग्लिश के नेम लिखने हैं और स्वाध्याय में पिक्चर ड्रॉ करके उसके सामने उसके सही नेम लिखने है, वो आपका होमवर्क है। आया समझ में? ये आप खुद ही ड्रॉ करना पिक्चर्स साग सब्ज़ी के और उसमें कलर करना और उसके सामने सही नेम जो है वो कोष्टक में से चुनकर मैंने आपको लिखाया। तो आपको क्या करना है? आपको जो आंसर है वो उसके सामने लिखना है। लिखोगे ना? जो साग सब्ज़ी का है वही सामने लिखना है। देख लिया, ये क्या था? ये आपका होमवर्क। और जो आगे साग सब्ज़ी के वो इंग्लिश और हिंदी नेम दिए हैं वो आपको याद करने हैं, इसलिए दो बार नोटबुक में लिख लेना सारे नेम और याद कर लेना और ये स्वाध्याय में लिख देना, ठीक है? Thank you.